गाइस, क्या आप लोग भी यहाँ पर अपने ब्लॉग के लिए या अपनी वेबसाइट के लिए यहाँ पर इमेजेस के लिए सर्च कर रहे हो कि इमेजेस कहाँ से आप लोग copyrightfree ले सकते हो या फिर बना सकते हो? बहुत ही आसान यहाँ पर मैं आपको तरीका बताने वाला हूँ। कुछ ऐसी वेबसाइट्स जहाँ पर आप लोगों को मिलियंस ऑफ इमेजेस मिल जाएंगे बिल्कुल स्टॉक फ्री, यानी कि आप लोगों को कोई भी यहाँ पर कॉपीराइट वगैरह का इशू यहाँ पर नहीं है। तो जो वेबसाइट्स हैं देखिए मैं आपको नेम बता देता हूँ, pexels dot com, Pixabay dot com और यहाँ पर विडजी डॉट कॉम। ये हैं तीन वेबसाइट्स, आप लोग यूआरएल देख सकते हैं। ये तीनों वेबसाइट्स में से आप किसी में भी जाकर सिंपली यहाँ पर सर्च कर सकते हैं। आप लोगों को सिंपली अपना यहाँ पर सर्च कर लेना और ये नीचे जो आती है ये स्टॉक फ्री इमेजेस है, आप कोई भी इसे डाउनलोड करके यूज़ कर सकते हैं। लेकिन ये हो सकता है कि इन इमेजेस को किसी और ने पहले यूज़ कर लिया हो तो वहाँ से आपको कॉपीड का प्रॉब्लम हो सकता है। इसलिए मैं आप लोगों को रिकमेंड करूँगा आप लोग यहाँ से इमेज उठा सकते हैं, लेकिन आप लोग इमेज अपना खुद क्रिएट करें। क्रिएट करने का मैं आप लोगों को तरीका बताता हूँ, बहुत ही आसान है क्रिएट करना। सिंपली आप लोगों को एक वेबसाइट पर जाना है, वहाँ से आप लोग क्रिएट कर सकते हैं, यानी अपना खुद का इमेज बना सकते हैं अपने टॉपिक के अकॉर्डिंग। देखिए मैं आपको दिखाता हूँ, यहाँ पर मैंने सर्च कर लिया canva डॉट कॉम, ये है canva. यहाँ पर आप लोग लॉगिन भी कर सकते हैं, नहीं तो डायरेक्टली आप लोग यहाँ पर इसे यहाँ से स्टार्ट कर सकते हैं। मैं लॉगिन कर लेता हूँ अपनी ईमेल आईडी से। अब आप लोग को लॉगिन पे क्लिक करके एक बार अपनी ईमेल आईडी सेलेक्ट कर लेना। यहाँ पर लॉगिन करने के लिए कंटिन्यू विद गूगल कर लेते हैं। लॉगिन करने के बाद आप लोग यहाँ पर आ जाएंगे। अब आप लोगों को क्रिएट अ डिज़ाइन पर क्लिक करना है यहाँ पर, और यहाँ पर ब्लॉग बैनर यहाँ पर आप लोगों को मिल जाएगा, इस पर क्लिक कर देना है। अब यहाँ पर देखिए आप लोग यहाँ पर आ चुके हैं। अब यहाँ देखिए आप लोगों को टेम्पलेट्स पर क्लिक करना है, यहाँ पर टेम्पलेट्स आप लोगों को मिल जाएंगे, अलग अलग टेम्पलेट्स, आप इनमें से कोई भी यूज़ कर सकते हैं जो फ्री हो। यहाँ पर जो पेड रहते हैं उनमें अलग से यहाँ पर बना रहता है लोगो, अभी सारे फ्री हैं यहाँ पर। तो देखिए आप लोग किसी को भी यूज़ कर सकते हैं। जैसे मैं इस वाले को चूज़ करता हूँ तो देखिए जैसे इस पर मैंने क्लिक किया ये टेम्पलेट आ चुका है। अब आप इसके एक एक एलिमेंट्स को हटा सकते हैं, अपने हिसाब से कस्टमाइज़ कर सकते हैं। देखिए जैसे ये है एलिमेंट, इसे भी हम लोग यहाँ पर खिसका सकते हैं। देखिए इसे हम आराम से खिसका पा रहे हैं। वैसे आप लोग जिसे चाहें मूव करा सकते हैं बहुत ही आसानी से, काफ़ी सिंपल रहता है। यहाँ पर टेक्स्ट को भी यहाँ पर ये बिजनेस लगा है, इसकी जगह आप एक्स वाई जेड कुछ भी लिख सकते हैं अपना, जिसके ऊपर आपको इमेज बनाना हो। नहीं तो आप अपना कस्टम इमेज भी बना सकते हैं, ये हेल्प करने के लिए है आपका। अगर आपको ये ना करना हो तो आप कस्टम इमेज भी बना सकते हैं। मैं आपको ये भी दिखा देता हूँ कस्टम इमेज कैसे बनाना है। तो यहाँ पर मैंने उस टेम्पलेट को रिमूव कर लिया, सिंपल बैकग्राउंड आ चुका है। अब इमेज कैसे बनाना है वो मैं आप लोगों को दिखा देता हूँ। सिंपली आप लोगों को यहाँ पर टेक्स्ट पर क्लिक करना है लेफ्ट साइड में, और टेक्स्ट के बाद यहाँ पर देखिए अलग अलग टेक्स्ट आप लोगों को मिल जाएंगे। आप कैसा भी टेक्स्ट यहाँ पर यूज़ कर सकते हैं। अगर सिंपल करना हो तो ये ऊपर भी सिंपल टेक्स्ट है, इसे हम लोग ले आते हैं। फिर उसका जो भी आप लोगों को यहाँ पर लिखना हो आप वो यहाँ पर लिख सकते हैं, और फिर उसका जैसे बड़ा छोटा कर सकते हैं अपने हिसाब से, जैसा आप लोगों को करना हो। जैसे ये मैंने लिख दिया और इसे हम ऊपर कर देते हैं यहाँ पर। और फिर उसके बाद आप लोग इसे बोल्ड वगैरह भी कर सकते हैं अपने हिसाब से, जैसा आप लोगों को करना हो। ऊपर आप लोगों को बोल्ड इटैलिक वगैरह सब मिल जाता है। और आप लोग चाहें तो ये कस्टम ये भी यूज़ कर सकते हैं। देखिए जैसे ये है, इसे मैं छोटा कर देता हूँ। तो देखिए जैसे मैंने यहाँ पर ये लिख लिया है और ऐसे मैं यहीं पे ऐसे ही लगा देता हूँ। अब आप लोगों को यहाँ पर इसके लिए कुछ मनी वगैरह का या कोई भी इमेज चाहिए तो आप सिंपली यहाँ पर एलिमेंट्स पर क्लिक कीजिए और यहाँ पर सर्च कर लीजिए।
देखिए अब आप लोगों को कितने सारे यहाँ पर इमेजेस मिल रहे हैं। आप लोग सिंपली इन्हें लगा के अपने इमेज खुद कस्टमाइज़ कर सकते हैं, तो कोई भी कॉपीराइट वगैरह का इशू भी नहीं होगा और आप अपने हिसाब से जो इमेज चाहें जैसा चाहे वैसा बना सकते हैं। काफ़ी सिंपल हो जाता है इससे कस्टमाइज़ अपनी इमेज को करना। और इमेज को बनाने के बाद आप लोगों को एक्सपोर्ट कैसे करना है वो भी मैं आप लोगों को दिखा देता हूँ। अभी मैं दो तीन और एलिमेंट्स यहाँ पर लगा देता हूँ सिंपली। जैसे मैंने इतना ये लगा दिया सब कुछ, इतने ही में हमें एक्सपोर्ट करना है तो आप लोगों को सिंपली शेयर पर क्लिक करना है। शेयर के बाद आप लोगों को सिंपली डाउनलोड पर क्लिक करना है और फिर जैसे पीएनजी की जगह आप लोग यहाँ पर जेपीईजी में कर लीजिएगा। फिर उसके बाद क्योंकि आपको ऑप्टिमाइज भी करना होता है इसे जेपीईजी, इसलिए मैं यहाँ पर जेपीजी करवा रहा हूँ ताकि आप लोग इसे ऑप्टिमाइज करके वेब पे जब करेंगे तो आप लोगों को बहुत ही आसानी होगी। इमेज को ऑप्टिमाइज करना बहुत ज़रूरी रहता है एसईओ के लिए। उसके ऊपर मैंने वीडियो बनाया हुआ है, उसे आप देख लीजिएगा। यहाँ से आप लोग सिंपली डाउनलोड कर लीजिए जेपीईजी फॉर्मेट पे। फिर उसके बाद ये जैसे ही आप लोग इस पर क्लिक कर देंगे तो थोड़ा टाइम ये लेगा। देखिए यहाँ पर राइट साइड में यहाँ पर लोडिंग चलने लगेगी और ये डाउनलोड हो जाएगा। तो आपका इमेज देखिए बहुत ही आसानी से यहाँ पर डाउनलोड्स पर आके डाउनलोड हो चुका है। कुछ इस तरह से आप लोग ये डाउनलोड तो कर लेंगे। अब आप लोग को ऑप्टिमाइज करना होगा अपनी इमेज को, मतलब कि डब्ल्यू ई वी पी फॉर्मेट पे करना होगा कन्वर्ट, और साथ ही साथ कंप्रेस भी करना होगा ताकि उसका थोड़ा स्टोरेज कम, कम हो जाए, ताकि वो स्पेस कम ले और फास्ट लोड हो और आपकी वेबसाइट में एसईओ में काफ़ी हेल्प करती है। मैंने वीडियो बनाया हुआ है, उसे आप लोग जाकर देख लीजिएगा। और मैं आपको रिकमेंड करूंगा आप लोग इन वेबसाइट्स में ना जाकर यहाँ से इमेजेस ना लेकर आप लोग चाहें तो डायरेक्टली canva dot com search कर लें और canva से यहाँ पर बना सकते हैं आप लोग इमेजेस अपने लिए बिल्कुल फ्री में। काफ़ी सिंपल है इसमें बनाना और आप अपने हिसाब से कस्टमाइज भी कर सकते हैं। तो गाइस वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक करें, चैनल में नए हो तो सब्सक्राइब करने साथ साथ वाले बेल आइकन को टर्न ऑन करना मत भूलिएगा। और अगर आपको किसी और चीज़ में प्रॉब्लम हो तो आप मुझे comment box में ज़रूर बताइएगा।